जय हिंद। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं robotic welding के बारे में। बहुत कम लोगों ने देखा होगा रोबोट का welding करते हुए, तो उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। इसमें हम लोग बात करेंगे robotic welding कैसे होता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, इसके कौन-कौन से मेन कंपोनेंट होते हैं, इससे क्या एडवांटेज है, क्या welding के parameter होते, तो इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना और अपना कमेंट में राय ज़रूर दें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, तो जैसा कि हम लोग welding के बारे में बात करने वाले हैं तो पहले समझते हैं कि welding होता क्या है। दोस्तों, welding एक फैब्रिकेशन प्रोसेस है जहां दो और दो से ज़्यादा पार्ट को हीट और प्रेशर की मदद से ज्वाइनिंग किया जाता है, जोड़ा जाता है एक दूसरे से। उसी का एक टाइप है robotic welding, जो कि फुल्ली ऑटोमेटेड होता है। robotic welding का डिफिनीशन को समझते हैं। यह एक ऑटोमेटिक welding प्रोसेस है जो कि रोबोट के द्वारा किया जाता है, जिसमें रोबोट अपने ऑपरेशन को परफॉर्म करता है प्रोग्राम के द्वारा। यह एक एडवांस वर्जन है ऑटोमेटेड welding करने का। इसमें मस, इसमें मशीन कंडक्ट करती है welding को, और जो वेल्डर होता है, मतलब जो एक हमारा आदमी होता है, मैन पावर हम रखते हैं, वो इसके प्रोसेस को सुपरवाइज करता है, देखता है कि प्रोसेस सही चल रहा है कि नहीं। इससे प्रोडक्ट की एक्यूरेसी बढ़ती है। जो ये हमारा robotic welding है ये बिल्कुल एक्यूरेट प्रोडक्ट देता है। अगर हम कंपेयर करें जो मैनुअल हम लोग करते हैं welding उसकी तुलना में, इसमें सेफ्टी बहुत अच्छे तरीके से सेफ्टी के ऊपर ध्यान दिया गया, क्योंकि आप देखेंगे जहां भी robotic welding होता है वहां पे आपके सेंसर लगाए जाते हैं ताकि कोई गलती से अगर कुछ आ भी जाता है तो मशीन बंद हो जाएगा, प्रोसेस वहीं पे स्टॉप हो जाएगा, जिससे हमारा कोई एक्सीडेंट नहीं हो सकता या मशीन के ऊपर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ सकता। इसलिए जहाँ भी होता है उसके चारों तरफ सेंसर लगे होते हैं। जैसे कि आप लोग इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये होता है रोबोटिक मशीन। इसी की मदद से जॉब को परफॉर्म किया जाता है। इसमें आपका जो सबसे नीचे होता है वो इंस्टॉलेशन बेस होता है, जिसके ऊपर ये मशीन टिका हुआ रहता है। उसी में एक सर्किट प्रेट लगा रहता है जहाँ से सारा सर्किट इसका कंट्रोल किया जाता है। फिर सर्वो फीडर होता है, फिर सेकेंड एक्सिस। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि robot welding थ्री एक्सिस पे काम करता है, मतलब ये चारों तरफ से घूम के welding करता है। इसका थर्ड एक्सिस ये होता है wire feeder, wire feeder tube होती है, और जो लास्ट में होता है मिग welding टॉर्च होता है। ये टॉर्च से ही सारा कुछ प्रोसेस किया जाता है। अब यहाँ पे समझिए welding का प्रोसेस कैसे होता है। इसमें कंप्यूटर के थ्रू सारा चीज़ सेट किया जाता है, जो भी इसको जो भी इनपुट चाहिए वो यहाँ से दिया जाता है।
उसके बाद कंप्यूटर के बाद आता है टीचिंग बॉक्स। यहाँ से जो प्रोग्राम होता है, जो पार्ट के अकॉर्डिंग प्रोग्राम बनाया जाता है, वो इसी टीच पेंडेंट से बनाया जाता है। इसके बाद प्रोग्राम रोबोट में दे दिया जाता है। उसके बाद इसके मेन कंपोनेंट और जैसे हैं welding machine होता है, जैसा कि आप लोग ये देख सकते हैं येलो बॉक्स। इसके बगल में जो गैस का सिलेंडर होता है वो ये गैस है, ठीक है। तो ये इसके मेन कंपोनेंट होते हैं। अब बात करते हैं ये काम कैसे करता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है। तो इसमें आपने जो welding टॉर्च देखा होगा उसके अंदर से तीन चीज़ें निकलती हैं, करंट निकलता है, फीडिंग वायर निकलता है और इनर्ट गैस निकलता है, mixture of inert gas. Inert gas में आपका आर्गन भी हो सकता है, हीलियम भी हो सकता है। इन तीनों की मदद से welding को किया जाता है। उसके बाद इसमें जो करंट निकलता है, करंट जो होता है वो पार्ट को हीट करने के लिए होता है। फिर इसमें से जो इनर्ट गैस निकलता है वह फ्यूजन करने में मदद करता है, मतलब कि उसको पिघलाने में मदद करता है दोनों मेटल को। उसके बाद जो फीडिंग वायर होता है वो उसके ऊपर वायर अपना काम करता है दोनों को जोड़ने के लिए। तो ये तीनों चीज़ें परफॉर्म करती है robotic welding को। आपको मैंने पहले भी बताया ये तीन एक्सिस पे काम करता है, तीन एक्सिस पर रोटेट होकर जॉब को परफॉर्म करता है। आइए अब ये जो welding प्रोसेस हो रहा है इसको हम लोग एक वीडियो के माध्यम से समझते हैं किस तरीके से robotic welding परफॉर्म करता है।
Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.
अब यहाँ पे देखते हैं जो इसके welding के जो मेन parameter होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। ऐसा ही एग्जांपल दिया हुआ है मैंने, लेकिन जो इसके मेन parameter होते हैं ये होते हैं इसके मेन parameter. वोल्टेज हो गया, करंट हो गया, वायर की स्पीड कितनी होनी चाहिए, जो फीडिंग रेट है उसका वायर का, रोबोट की welding स्पीड कितनी होती है, जो टॉर्च है वो कितना स्पीड से घूमना चाहिए, ये डिपेंड करता है आपके प्रोग्राम के ऊपर। रैक एंगल कितना होना चाहिए, वेल्ड एंगल कितना होना चाहिए, स्टिक आउट कितना होना चाहिए, जो फिलर मेटर है, फिलर जो वायर आता है वो कितना एम एम की थिकनेस की होनी चाहिए, सेल्डिंग गैस अप्लाई किया जाता है जहाँ से वो फ्यूजन क्रिएट करता है वो कितना होना चाहिए, कितने परसेंटेज में होना चाहिए। ये सारी चीज़ें होती हैं इस robotic welding के parameter में। तो ये आपको ध्यान देना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा क्या-क्या होता है। अब बात करते हैं robotic welding कितने तरह के होते हैं, ये कहाँ-कहाँ यूज किए जाते हैं। तो आपका रेसिस्टेंस स्पॉट welding में भी robotic welding किया जाता है, लेजर welding में भी किया जाता है, Gas metal arc welding में। ये जो मैं एग्जांपल बता रहा था ये Gas metal arc welding ही है, GMAW इसको बोलते हैं। Gas tungsten arc welding GTAW इसमें भी यूज किया जाता है इसका। Arc welding, plasma welding, laser hybrid welding, ये इसके टाइप। अब इससे फ़ायदा क्या होता है? robotic welding के फ़ायदे बहुत सारे हैं। ग्रेटर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट की क्वालिटी होती है बहुत ही अच्छी होती है। इसमें सेफ्टी को इम्प्रूव किया जाता है, प्रोडक्ट की लाइफ होती है वो ज़्यादा होती है। इससे आपका हायर प्रोडक्टिविटी निकल सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा आप पार्ट बना सकते हैं। इससे आपका लेबर कॉस्ट सेविंग होता है, इससे आपका रिजेक्शन कंट्रोल होता है, बहुत कम रिजेक्शन निकलता है इस robotic welding से। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।